आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा क्वेश्चन है identify the reagent use to test starch. तो हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि स्टार्च टेस्ट करने के लिए हम कौन सा रिएजेंट यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर बात करें स्टार्च के टेस्ट की, तो स्टार्च टेस्ट में हम फाइंड करते हैं कि कोई से भी फूड मटेरियल लेते हैं, हम small quantity of food material लेते हैं एंड उसमें आयोडीन सॉल्यूशन की टू थ्री ड्रॉप्स मिलाते हैं। तो उसमें हम मिलाएंगे two three drops of iodine solution. Okay, ये पता लगाने के लिए कि उस फूड मटेरियल में स्टार्च प्रेजेंट है या नहीं। उसके बाद अगर उस फूड मटेरियल में स्टार्च प्रेजेंट हुआ तो उसका कलर जो है वो ब्लू ब्लैक हो जाएगा। हमें कौन सा कलर मिलेगा? ब्लू ब्लैक कलर मिलेगा। तो इससे हमें ये पता चलता है कि उस फूड मटेरियल में जो है स्टार्च प्रेजेंट है। ओके, तो हमने यहाँ पर कौन से रिएजेंट का यूज़ करा है? हमने यहाँ पर आयोडीन सॉल्यूशन का यूज़ करा है to test starch in food, ये पता लगाने के लिए कि फूड में स्टार्च प्रेजेंट है या नहीं। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन थ्री आयोडीन हमने यहाँ पर यूज़ करा है as a reagent in starch test. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।